चोपडा एजूगेसिन चैनल में मैं हरसाय चोपडा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ NTA ने जो नेशनल टेस्टिंग अभ्यास एप लॉंच की है उसमें आरी प्रोब्लम और एक्जाम पैटरन के बारे में इस्टुडेंट को काफी कन्फूजन है इस वीडियो में हम इसी विशाय पर important points पर चर्चा करेंगे इस एप में क्यूशन पेपर का level high और कुछ क्यूशन आउट ओप NCRT होने के कारण काफी स्टुडेंट confused है कि क्या मैन एक्जाम में भी difficulty level same रहेगा और ये टेस्ट स्टुडेंट को देना चीए या नहीं देना चीए तो इस वीशाय पर भी हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि इसमें क्या problem आ रही है अभी तक इसमें seven practice test upload कर दिये गए हैं मगर कुछ student इनको open ही नहीं कर पा रहे हैं open करने में ही problem आ रही है तो इसके लिए student इस app को daily update करें आप इसको open करेंगे तो update का option मिलेगा और get app के option या फिर play store से update करें उसके बाद login करेंगे तो test open हो जाएंगे और फिर कोई problem आती है तो आपको इस app को uninstall करके दुबारा से install करना होगा दुबारा से install करते समय डिफरेंट phone number और डिफरेंट email id से sign up कर लें app open हो जाएगी और आप test practice कर सकते हैं अभी हम बात करेंगे कि इनमी जो test दिये गे हैं उनका difficulty level high आ रहा है और काफी question out of NCRT आ रहे हैं क्या main exam में भी ऐसा ही level आएगा तो इसमें मैं आपको बता दूँ कि जो question डाले गए हैं वो previous year के सभी exam को लेके डाले गए हैं पहले जो AI PMT हुआ करता था इसके अलावा करनाटका का कोमेट के हुआ करता था उनके ये question है तो आपको इससे नर्वस होने की आवश्यक्ता नहीं है अभी NTA के help line number पर काफी email इस वीसे पर भेजे गए हैं अभी NTA next वाले जो test हैं वो धीरे धीरे difficulty level को normal कर रहा है और NTA ने कहा है कि आगे वाले test में इस बात का ध्यान रखा जाएगा जो भी test upload किये जाएंगे वो test के तोर पर ही किये जाएंगे यानि कि level ऐसा ही रहेगा जो NIT में आने वाला है बात रही out of NCRT की तो man exam में biology में 3-4 question out of NCRT आते ही हैं तो इसमें घबरानी वाली बात नहीं है NIT 2020 के man exam में भी 3-4 question out of NCRT आ सकते हैं मैं आपको बता दूँ कि जैसा इस practice test में difficulty level है वैसा man exam में रहने वाला नहीं है man exam में paper NIT 2017-18-2019 के paper का average ही रहने की समावना है अभी काफी student इस test को देकर demotivate हो रहे हैं क्योंकि इसमें marks काफी कमा रहे हैं और सोज रहे हैं कि आगे ये test देना चीए या नहीं देना चीए तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये test आपको अवस्य देना चीए चाहे आपका score कुछ भी आए उसकी tension मत लो इसमें आपका score अवस्य ही कमाएगा मगर आप एक भी test को ignore मत करो जितने भी question है उसका solution आप अवस्य कर लो एब में solution नहीं है तो book से solution कर लो इसका कोई भी question बिना solve कि ये मत छोडो आप अपने practice schedule के according करते रहें मगर इस test के लिए आप डेली 3 hours अवस्य से निकालें और score की चिंता नहीं करते हुए प्रोपर exam की तरह test दें मानो आप exam hall में ही ये test दे रहे हैं इस test को आप practice में सामिल कर लो और डेली इसके लिए time fix कर लो उस time पर इसकी practice आपको करनी ही है क्योंकि ये offline है तो दोस्तों वीडियो के अंत में यही कहना चाहूंगा कि main exam का difficulty level इस test जैसा नहीं होगा वो normal medium होगा और NCRT best होगा और ये test आपको बिना score की चिंता के वहे देना ही चीए इसके बारे में और कोई update मिलेगी तो हम आपको inform करेंगे आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन प्रेस करें वीडियो को लाइक वो जदा जदा शेयर करें मिलते हैं नई जानकारी की साथ में नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन